सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel Samrat medical knowledge को और साथ में दबाएं बेल आइकन को हमारे सभी वीडियो देखने के लिए।
नमस्कार, आज हम लोग जानेंगे Cheri XT syrup के बारे में। Cheri XT दो दवाओं का कॉम्बिनेशन है, ferrous ascorbate and folic acid. इसके प्रत्येक पाँच एम एल में ferrous ascorbate तीस एम जी तथा folic acid पाँच सौ पचास एम सी जी पाया जाता है। इस सिरप को Indichem health specialities private limited द्वारा बनाया जाता है, जो 200 एम एल के क्वांटिटी में प्लास्टिक बोतल के रूप में एक सौ बानवे रुपया पचास पैसा के कीमत पर किसी भी मेडिकल स्टोर पर ईज़िली मिल जाता है। इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे Cheri XT syrup का उपयोग कब और किस परिस्थिति में किया जाता है, इस सिरप का उपयोग कैसे कितनी मात्रा में किया जाता है, इस सिरप का उपयोग करने के बाद क्या-क्या दुष्प्रभाव हो सकता है। इन सारी जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, Cheri XT syrup में जो ferrous ascorbate है यह आयरन का कृत्रिम रूप है, इसलिए इस सिरप का उपयोग करने के बाद हमारे शरीर में ब्लड जल्दी बढ़ जाता है। Ferrous ascorbate हीमोग्लोबिन के उत्पादन के लिए भी आवश्यक होता है। दूसरा, folic acid, जिसे विटामिन बी नाइन के नाम से भी जाना जाता है, यह हमारे शरीर में नए लाल रक्त को जल्दी से बढ़ने में, तेज़ी से बनने में मदद करता है। Cheri XT syrup का उपयोग करने वाले व्यक्ति जल्द ही चुस्त दुरुस्त हो जाते हैं। यह सिरप एंटी एनीमिक सिरप है। यह एनीमिया या ब्लड की कमी होने से रोकता है। Cheri XT syrup का उपयोग वैसे पेशेंट में किया जाता है जिसमें ब्लड की कमी हो, जो अपने भोजन से उचित मात्रा में पोषक तत्व नहीं ले पाता हो, तब डॉक्टर अन्य उपयोगी दवा के साथ खून को जल्दी बढ़ने के लिए, जल्दी ताकत लाने के लिए Cheri XT syrup को प्रिस्क्राइब किया जाता है। किसी प्रकार के गंभीर बीमारी के वजह से जब पेशेंट ऑपरेशन होने जाता है तो डॉक्टर उसका ब्लड टेस्ट करवाते हैं। ब्लड टेस्ट के रिपोर्ट में हीमोग्लोबिन कम पाया जाता है, तब भी डॉक्टर खून को जल्दी पूर्ति के लिए इस सिरप को प्रिस्क्राइब करते हैं। किसी प्रकार के ऑपरेशन के बाद ऑपरेशन में जो ब्लड लॉस होता है, जो ब्लड चीरने फाड़ने से निकलता है, इस ब्लड लॉस को, इस ब्लड के कमी को दूर करने के लिए भी Cheri XT syrup को पिलाया जाता है। महिलाओं में अत्यधिक मासिक स्राव के कारण जब महिलाओं को मेंस के समय में काफ़ी ब्लड जाता है तो उसके शरीर में काफ़ी कमजोरी आ जाता है, जिस वजह से उसके हाथ पैर में जलन होता है, चक्कर आने लगता है, बीपी काफ़ी कम हो जाता है। तब भी डॉक्टर अन्य उपयोगी दवा के साथ इस खून की कमी को दूर करने के लिए Cheri XT syrup को प्रिस्क्राइब किया जाता है। प्रेगनेंसी में औरतों के शरीर में खून की कमी नहीं हो, इसके लिए भी डॉक्टर गर्भवती महिला को ये सिरप Cheri XT पिलवाते हैं। प्रेगनेंसी में folic acid बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि प्रेगनेंसी में folic acid का उपयोग करते रहने से बच्चे के शारीरिक बनावट में कमी नहीं होता है, बच्चा लंगड़ा लूल्हा या बददिमाग पैदा नहीं होता है। इसलिए प्रेगनेंसी कंसीव करने के बाद गायनेकोलॉजिस्ट द्वारा गर्भवती महिला को Cheri XT syrup prescribe करती है। Cheri XT syrup का उपयोग प्रेगनेंसी कंसीव करने से पहले भी औरतों को करवाया जाता है, क्योंकि इसमें जो folic acid है इसके लगातार उपयोग करने से प्रेगनेंसी कंसीव करने के चांसेस बढ़ जाते हैं, अर्थात प्रेगनेंसी जल्दी कंसीव होने में मदद करता है। इसलिए डॉक्टर द्वारा Cheri XT syrup को प्रेगनेंसी कंसीव करने से पहले भी औरतों को करवाया जाता है, पिलाया जाता है। किसी व्यक्ति को अगर किसी प्रकार का क्रोनिक डिजीज हो, जिस वजह से उसके शरीर पे खून नहीं चढ़ता हो, काफ़ी कमज़ोर हो गया हो, तब भी डॉक्टर Cheri XT syrup को प्रिस्क्राइब करते हैं, क्योंकि इस सिरप के उपयोग करने से पेशेंट जल्दी ताकतवर हो जाते हैं, खून में काफ़ी वृद्धि हो जाता है। दोस्तों, अब जानेंगे Cheri XT syrup के doses के बारे में। इस सिरप का उपयोग कैसे करना चाहिए। तो एक वयस्क व्यक्ति को और तेरह वर्ष से ऊपर वाले व्यक्ति को दो चम्मच सुबह शाम दिया जाना चाहिए। साथ ही तेरह वर्ष से नीचे वाले व्यक्ति को एक चम्मच सुबह शाम दिया जा सकता है। Cheri XT syrup लेने के बाद क्या क्या दुष्प्रभाव हो सकता है? तो दोस्तों, Cheri XT syrup का उपयोग करने के बाद पेशेंट को उल्टी होना, दस्त लगना तथा स्टूल यानी पाखाना का कलर काला होना, ये इनके कुछ साधारण साइड इफ़ेक्ट है। अगर इनमें से किसी भी प्रकार का परेशानी आपको दिखे, साइड इफ़ेक्ट दिखे, तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से मिले और उनके द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन करें। दोस्तों, Cheri XT syrup के बारे में और किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए कमेंट कीजिए। साथ ही वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए तथा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।